दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले हमने अपने कम्युनिटी टैब में पूछा था कि Reselling business में किस चीज़ में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, और पता है ज़्यादातर लोग ने क्या बोला था कि orders लेने में उनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आ रही, उनको orders नहीं आ रहे हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि कैसे आपको Reselling business में ऑर्डर आते हैं और कैसे आप ज़्यादा से ज़्यादा orders लेके आ सकते हो, इंक्रीज कर सकते हो अपने orders को Reselling business में। अब जब हमने क्लोजली देखा तो समझा कि ज़्यादातर लोगों को orders का कॉन्सेप्ट ही नहीं पता। लोगों को ये लगता है कि वो अपना Reselling business स्टार्ट करेंगे और कस्टमर्स आना शुरू हो जाएंगे, लोग ऑर्डर प्लेस करना शुरू कर देंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक ऑर्डर के पीछे पांच स्टेप का प्रोसेस होता है, उसके बाद लोग आपके पास आते हैं और ऑर्डर दे के जाते हैं। ये पांच स्टेप का प्रोसेस आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें से कोई भी स्टेप अगर आप नहीं करोगे तो हो सकता है कि आपके orders बहुत कम आए। जो सबसे पहला प्रोसेस होता है वो होता है ट्रैफिक लाने का। orders किससे आता है? लोगों से आता है। जब तक कि आपके पास ट्रैफिक नहीं जनरेट होगी, आपके पास आपको लोग फॉलो नहीं करेंगे, आपको ज़्यादा orders नहीं आएंगे। तो सिंपली अगर आपको ज़्यादा orders लाना है तो आपको ज़्यादा ट्रैफिक चाहिए, ज़्यादा फॉलोअर्स चाहिए। अब ये तो आप में से कई लोग बोलेंगे कि हमको ऑलरेडी पता था, लेकिन अगेन लोगों को ये नहीं पता होता कि हमको ट्रैफिक किस तरीके की चाहिए, किस क्वालिटी की चाहिए। किसी भी रीसेलर्स को हजारों लाखों लोगों के फॉलोअर्स नहीं चाहिए, उनको ऐसे लोग चाहिए जो इवेंचुअली कस्टमर्स में कन्वर्ट हों, पेइंग कस्टमर बने। वैसे ही लोग की ट्रैफिक कहाँ से आ सकती है, मैं आगे बताऊंगा कि किस तरीके से ये आ सकती है। जो दूसरी चीज होती है, एक बार आपके पास ट्रैफिक आती है तो वो ट्रैफिक का डेटाबेस आप कलेक्ट करके रखते हो। अब डेटाबेस कलेक्ट करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। डेटाबेस आपके पास जितना ज्यादा होगा उतनी ज्यादा आप सेलिंग अपनी इंक्रीज कर पाओगे। अब डेटाबेस मतलब होता है कस्टमर का नाम, कस्टमर का फोन नंबर और वो कस्टमर आखिर में किस प्रोडक्ट में ज्यादा इंटरेस्टेड है। तो डेटाबेस हमको ऐसे लोगों का कलेक्ट करना है जो हमें फॉलो करते हैं और हमको पता है कि वो आखिर किस प्रोडक्ट पे इंटरेस्टेड है। अब एक बार डेटाबेस कलेक्ट करने के बाद उसके बाद का प्रोसीजर है कि उन डेटाबेसेस में से लीड्स निकालना। लीड्स मतलब ऐसे लोग जो कि इवेंचुअली आपके प्रोडक्ट खरीदने के लिए रेडी है। तो सपोज अगर आपके पास एक हज़ार लोगों का डेटाबेस है और आप एक हज़ार लोगों को बल्क व्हाट्सएप मैसेज भेजोगे ये बोलते हुए कि अभी हमारा ऑफर चल रहा है या फिर किसी प्रोडक्ट पे ऑफर या डिस्काउंट है, तो उसमें से बहुत सारी ऐसी लीड्स आएगी आपके पास जो इवेंचुअली प्रोडक्ट खरीदने में इंटरेस्टेड होगी और वो आपसे सेल्स कम्युनिकेशन करेगी। उसके बाद का प्रोसेस होता है सेल्स कम्युनिकेशन करने का कि आप प्रॉपर उनकी रिक्वायरमेंट पूछते हो, उनका बजट पूछते हो और उसके बाद आप प्रोडक्ट्स दिखाते हो। अब यहाँ पे भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ज़्यादातर लोग सेल्स कैसे करते हैं पता है, वो बेचने की कोशिश करते हैं कि ये भी ले लो, ये भी ले लो, उनको सिर्फ पैसा दिखता है। लेकिन यहाँ पे अगर आप सेल्स कर रहे हो तो आप बेचना नहीं है आपको, सबसे पहले आपको कंसल्ट करना है कि आपको अपने कस्टमर को बताना है कि उसके बजट में कौन सी ऐसी चीज़ है जो उसके लिए बेस्ट होगी। जब आप किसी को कंसल्ट करते हो, किसी को जेन्युइन गाइडेंस देते हो ना, तो वो अल्टीमेटली ऑटोमेटिकली आपके ऊपर ट्रस्ट करने लग जाता है। और ज़्यादातर रीसेलर्स ये नहीं करते। ज़्यादातर रीसेलर्स क्या करते हैं, बहुत सारी उनको फोटोज भेज देते हैं, प्राइजेस भेज देते हैं और डायरेक्ट पूछने लग जाते हैं भाई किस चीज़ का ऑर्डर प्लेस करना है आपको, जल्दी बताओ। ऐसा बिल्कुल भी सेल्स में नहीं होता। अगर आप ऐसा करेंगे तो कस्टमर उल्टा और आपसे डरने लग जाएगा। तो कहीं ना कहीं कस्टमर को कंफर्टेबल फील कराओ। कस्टमर क्योंकि आप पहले कभी आपको देखा नहीं है, आपको जानता नहीं है, तो उससे सबसे पहले पूछो कि आपका बजट रिक्वायरमेंट कहाँ पे है, आप किस चीज़ को कहाँ पे वेयर करने वाले हैं, और फिर उसको सजेस्ट करो कि अगर वो आउटडोर के लिए जा रहा है तो वो ये जूता ले सकता है, अगर वो किसी पार्टी या किसी शादी पे जा रहा है तो वो इस तरीके का प्रोडक्ट ले सकता है। जब आप कंसल्ट करोगे तो कस्टमर का भी एक ट्रस्ट बन जाता है कि हाँ भाई ये बंदा मेरे को ब्लाइंडली नहीं बेच रहा है कोई भी चीज़, ये पहले मुझे बता रहा है कि क्या चीज़ सही है क्या गलत है, उसके बाद सेलिंग कर रहा है। तो ये चौथे स्टेज तक के ज़्यादातर लोग इफेक्टिव सही तरीके से पहुंच नहीं पाते और फिफ्थ स्टेज में डायरेक्टली आ जाते हैं, जो है कस्टमर से पेमेंट रिसीव करना, जिसका भी एक तरीका होता है। आप कस्टमर को एक पूरा फॉर्मेट देते हो। सबसे पहले तो आप अपनी पॉलिसीज बता देते हो कि आखिर में ये प्रोडक्ट कितने दिन में उनके पास रीच होगा, कब डिस्पैच होगा आपके पास से, रिटर्न और एक्सचेंज की क्या पॉलिसी है, ये सारी चीजें उनके साथ शेयर कर देते हो। फिर आप उनको अपना खुद का एड्रेस का फॉर्मेट सेंड करते हो, जिसमें आप कस्टमर से उनका एड्रेस लेते हो और उसके बाद आप अपनी पेमेंट डिटेल्स शेयर करते हो। अब कस्टमर से पेमेंट रिसीव करने के लिए लोग या तो अपना क्यूआर कोड शेयर कर देते हैं, यूपीआई डिटेल्स दे देते हैं, या तो इस चीज को और फॉर्मल बनाने के लिए लोग अपनी इंस्टा मोजो की आईडी शेयर करते हैं, या फिर रेजर पे में अपना अकाउंट बना के रखते हैं, वो रेजर पे की लिंक शेयर करते हैं। आप दोस्तों पेटीएम से भी अपने खुद की पेमेंट की लिंक बना सकते हैं ताकि लोग लिंक से आपको पेमेंट करें। ये थोड़ा सा और फॉर्मल लगता है, थोड़ा सा और स्टैंडर्ड लगता है। तो इवेंचुअली क्या होता है, कस्टमर का ट्रस्ट भी और थोड़ा सा बढ़ जाता है। अब दोस्तों हमने बहुत सारे रीसेलर्स को मेंटर किया, उनकी बिजनेस करने के तरीके को अच्छे से देखा और समझा कि रीसेलर्स को अक्सर फर्स्ट प्रोसेस और लास्ट प्रोसेस में सबसे ज्यादा डिफिकल्टी होती है। मतलब उनको ये नहीं पता होता कि फॉलोअर्स किस तरीके से लाए, इंक्रीज करें, और ये नहीं पता होता कि आखिर में कस्टमर से सेल्स को क्लोज कैसे करें या फिर कस्टमर से पेमेंट कैसे ले। अक्सर वो कस्टमर को सारी डिटेल्स बता देते हैं, सब सेल्स कर देते हैं, लेकिन कस्टमर का ऑर्डर नहीं आता, लास्ट में कस्टमर उनको पेमेंट नहीं करता। तो आज मैं आप सभी को ये दोनों चीज के ऊपर मेनली फोकस करके बताऊंगा। तो सबसे पहली चीज है कि फॉलोअर्स किस तरीके से लेके आए, और उससे भी इंपॉर्टेंट ये कि भाई सेफली किस तरीके से लेके आ जाए, क्योंकि बहुत सारे रीसेलर्स का इंस्टाग्राम पे अकाउंट ब्लॉक हो जाता है, बैन हो जाता है। तो पोस्टिंग किस तरीके से करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब आपका अगर पूरा बिजनेस इंस्टाग्राम पे तो फॉलोअर्स दो तरीके से आते हैं। एक तो इंस्टाग्राम एसईओ से आते हैं, search engine optimization. Search engine optimization मतलब कोई भी जाके अगर इंस्टाग्राम पे सर्च करता है आपके प्रोडक्ट के बारे में तो आपकी स्टोर सबसे ऊपर आती है, और वो सर्च करते करते आपको खोजता है। वो आपकी फोटो नहीं देखता, कोई भी प्रोडक्ट की फोटो नहीं देखता, वो सर्च करता है। सर्च करने के बाद उसको आपकी स्टोर मिलती है, आपकी, आपका इंस्टाग्राम पेज मिलता है और वहां से आपके पास आता है। और दूसरा तरीका होता है कि कोई बड़ा पेज आपके प्रोडक्ट्स को या आपके पेज को अपने स्टोरीज पे शेयर करता है। तो ये मेजरली दो बड़े तरीके होते हैं जिससे इंस्टाग्राम पे फॉलोअर्स आते हैं, और हमको इन दोनों चीज़ों पे ही फोकस करना है। तो एसईओ के लिए मैं आप सभी को बोलूंगा कि मैंने एक बहुत अच्छी वीडियो बनाई है इंस्टाग्राम पे एसईओ कैसे करते हैं, इस वीडियो को जाके जरूर देखिए। और आपको अगर सिंपली बताऊं तो आपको प्राइमरी और सेकेंडरी कीवर्ड्स बहुत अच्छे से यूज करना है ताकि आप रैंक कर सको।
बाकी इसके बारे में डिटेल मैंने एक वीडियो पे ऑलरेडी बहुत अच्छे से समझाया हुआ है। तो उसका सबसे पहला तरीका होता है कि आप अपने फ्रेंड्स या फैमिली मेंबर्स को बोलते हो कि वो अपने इंस्टाग्राम पे आपके अकाउंट को शेयर करें, आपके बिजनेस को शेयर करें। वो शुरू शुरू में जब कोई अकाउंट खोलता है तो हो जाता है, लेकिन उसके बाद आप एक स्ट्रेटेजी फॉलो कर सकते हो। अगर कोई भी पर्सन आपके किसी भी प्रोडक्ट को अपनी स्टोरी पे शेयर करेगा और वो 24 घंटे से ज्यादा के लिए उसकी स्टोरीज पे रहेगी तो आप उसको 10% डिस्काउंट दोगे। आज की डेट में ज्यादातर लोग जो इंस्टाग्राम पे कंटेंट बना रहे हैं वो पेड कोलैबोरेशन करते हैं और एक पोस्ट को शेयर करने का वो दो-तीन हजार रुपए लेते हैं, जिससे आपको अच्छी खासी ट्रैफिक आ जाएगी। अब अगेन इंस्टाग्राम मार्केटिंग के और भी बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन ये दो तरीके बहुत मेजर हैं जिसको आप डे वन से स्टार्ट कर सकते हो। अब आते हैं दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम में, जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि कस्टमर्स आते तो हैं लेकिन कंफर्म बुकिंग नहीं करते। आपके पूरे प्रोडक्ट को देखते हैं, समझते हैं, आपसे बात भी करते हैं, लेकिन कंफर्म बुकिंग नहीं करते। इस चीज़ के लिए जैसे कि मैंने बताया, सबसे पहली चीज़ मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा कि आप उन लोगों को सेल्स मत करो। जितना आप सेल्स करोगे ना उतना कस्टमर आपसे नहीं खरीदेंगे। वो इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनको आपके ऊपर ट्रस्ट नहीं है। लोग आपके पास आए, प्रोडक्ट के बारे में इंक्वायरी किए, मतलब एक चीज़ तो कंफर्म है कि वो प्रोडक्ट पे इंटरेस्टेड है, फिर वो आपसे नहीं खरीदे, इसका ही मतलब है कि आपके ऊपर ट्रस्ट नहीं है। तो हमको ये ट्रस्ट लेवल को ही तो इंक्रीज करना है। सबसे पहले लेवल पे जब आपके पास कोई व्हाट्सएप पे आए तो आप उनसे कनेक्ट करो, उनसे कॉल पे बात करो और सिंपली आप उनको गाइड करो कि उनको किस प्रोडक्ट को खरीदना चाहिए और किसमें उनके पैसे बचेंगे। ये कभी मत बताओ कि आप ये ले लो वो ले लो, इसके ऊपर आप ये भी ले सकते हो। एड ऑन कभी मत करो। कस्टमर को ऑप्शंस दो कि अगर आप ये लोगे, इसके साथ ये लोगे तो हो सकता है आपका इतना पैसा सेव हो जाए, या फिर यही चीज मार्केट में इस रेट में मिल रही है, हमारे पास आपको इस रेट में मिल जाएगी, ये गारंटी है। हो सके तो उनको प्रोडक्ट की लाइव पिक्चर्स भी भेजो, क्योंकि लाइव पिक्चर से सबसे ज्यादा कस्टमर इजीली कन्विंस हो जाता है। लाइव पिक्चर या लाइव वीडियो भेजोगे, उनको बताओगे कि एक्चुअल में प्रोडक्ट कुछ इस तरीके का दिखता है, फोटोग्राफी में ऐसा दिखा है, लेकिन असली में जब आप लेंगे तो प्रोडक्ट कुछ ऐसा दिखेगा, इसकी क्वालिटी अच्छी है। आप अपनी तरफ से कस्टमर को एक एश्योरेंस दो और उनको गाइड करो कि कौन सा प्रोडक्ट खरीदना चाहिए। अब सपोज ये भी हो गया, उसके बाद भी कस्टमर नहीं खरीद रहा है, तो उसके बाद आप स्केरसिटी क्रिएट करो। मतलब आप कस्टमर को ये बताओ कि ये प्रोडक्ट की बहुत लिमिटेड पीसेज ही अवेलेबल है, अगर वो कस्टमर 24 घंटे के अंदर नहीं बुक करता तो कोई गारंटी नहीं दे सकते कि वो प्रोडक्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। आप बता सकते हो कि भाई ये प्रोडक्ट है, बहुत ज़्यादा हाई डिमांड में है, निकल रहा है, अब मुझे नहीं पता कि ये सप्लायर के पास और कितने समय तक के रहेगा, तो अगर आप 24 घंटे के अंदर बुकिंग कर रहे हो तब तो मैं आपके लिए प्रोडक्ट करवा सकता हूँ, लेकिन उससे ज़्यादा अगर डिले हुआ तो हो सकता है कि वो प्रोडक्ट मिले ही ना। तो इस तरीके से स्केरसिटी क्रिएट करके भी आप कस्टमर का ऑर्डर तुरंत क्रिएट कर सकते हैं। अब मान के चलो कि उसको पक्का लेना ही है, फिर भी वो पे नहीं कर रहे और कंफर्म बुकिंग नहीं कर रहे, तो उसके बाद एक लास्ट ऑप्शन बचता है जो है अपने पुराने कस्टमर्स की जो रिव्यूज है या फीडबैक्स है वो आप उनको दिखाओ और उनको बताओ कि किस तरीके से लोगों ने पहले आपसे प्रोडक्ट बाय किया है और उनको कितना अच्छा एक्सपीरियंस हुआ है। तो आपके पास जितने भी पुराने कस्टमर्स के स्क्रीनशॉट्स हैं, जो अच्छे रिव्यूज़ हैं, अच्छे फीडबैक्स हैं, उनका एक पीडीएफ डॉक्यूमेंट बना के रखो। देखिए कुछ इस तरीके का एक पीडीएफ डॉक्यूमेंट अच्छा वाला बनता है जिसमें पूरे कस्टमर की अच्छी डिटेल्स होती है, रिव्यूज होती है, और उसके बाद आप इसी पीडीएफ डॉक्यूमेंट को अपने कस्टमर को शेयर करो। आप उनको सीधा बोल सकते हो कि भले ही वो हमारे ऊपर ट्रस्ट करें या ना करें, बट आप उन लोगों को देख सकते हो जिन्होंने हमारे ऊपर ट्रस्ट किया और जिनको अच्छा एक्सपीरियंस हुआ। अब मुझे ऐसा लगता है कि जो जो मैंने बताया, अगर आप सारे स्टेप्स को अच्छे से फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपकी बुकिंग्स इंक्रीज होगी। अब दोस्तों आप सभी को एक चीज़ तो बताने ही भूल गया, ये जो ऑर्डर टेकिंग प्रोसेस है इसको और स्मूथ करने के लिए और ईजी करने के लिए हम लोग ने एक ऐप बनाया है जिसका नाम है order app. बहुत जल्दी ये भी लॉन्च होने वाला है। इस ऐप में आपको एक लिंक मिलेगी जिस लिंक को आप अपने कस्टमर्स को शेयर कर सकते हो। कस्टमर्स उस लिंक में जाके अपने खुद का ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। जो भी आपका प्रोडक्ट है, आपने जो उनको व्हाट्सएप पे शेयर किया है वो अपलोड कर सकते हैं, अपने जितने भी डिटेल्स है वो डाल सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं कि उनको प्रीपेड में चाहिए कि सीओडी में चाहिए, और इवेंचुअली अपने खुद का ऑर्डर को बुक कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं। तो बेसिकली आपको एक लिंक मिल जाएगी जिस लिंक के थ्रू इजीली आप अपने कस्टमर से orders ले सकते हो। तो आपको कोई वेबसाइट बनाने की जरूरत नहीं है, आपको कोई भी इन्वेंट्री भी अपलोड करने की जरूरत नहीं है। यूजुअली जो आप व्हाट्सएप से ऑर्डर लेते हो उसी को ही आप और सिंप्लीफाइड करोगे। बेसिकली आप अपने कस्टमर से पूरा चैट कर लोगे, उनसे सेल्स कर लोगे और उसके बाद सिंपली उनको ये ऑर्डर लिंक दे दोगे उनका ऑर्डर प्लेस करने के लिए। कस्टमर जाएगा और पूरा अपना ऑर्डर प्लेस करेगा, आपको सिर्फ एक्सेप्ट करना है या रिजेक्ट करना है। तो ये एकदम सिंपल एप्लीकेशन है जिससे आप इजीली अपने कस्टमर से ऑर्डर ले पाएंगे। आ, इस एप्लीकेशन में और भी बहुत सारे फीचर्स है, जैसे कि यहाँ पे आप अपनी खुद का पेमेंट गेटवे कनेक्ट कर सकते हो। जो भी आप ऑर्डर एक्सेप्ट कर रहे हो, अगर सपोज इन्वेंट्री आपके ही पास है तो यहाँ से आप कैश ऑन डिलीवरी में अपने शिप रॉकेट पे भी कोरियर को असाइन कर सकते हो। और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिससे आप अपने कस्टमर से या अपने reseller से इजीली orders ले सकते हो और उनको पे आउट भी कर सकते हो। तो बहुत जल्दी order app लॉन्च होने वाला है। वो कुछ इस तरीके का दिखेगा। अगर आप एक्साइटेड है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, हम आपको पहले अर्ली एक्सेस देंगे ताकि आप order app से orders लेना शुरू कर सके और अपने Reselling business को तेज़ी से ग्रो कर सके। I hope दोस्तों आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करना, अगर कोई भी डाउट है अभी भी तो कमेंट करके ज़रूर पूछना। और हाँ, अगर अभी तक के आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप बहुत गलत कर रहे हैं। अभी सब्सक्राइब कीजिए Social Seller Academy को ताकि मैं आप सभी के लिए इस तरीके की वीडियोस बनाता रहूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में।